तो यह aap देख सकते हैं कि HEMारा चिकन खेणी कीसे सुन्दड लग रहा है कि aid टाना दाना बर्लीकुल खिला खिला बना है तो और यह जितना देखने में सुन्दर है उतना खाने में भी सुन्दर है इसे बनाने के लिए हमें जो चीज़े चाहिए और वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट कर लियू कि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो आप उसे सब्सक्राइब करें और कमेंट करें और लाइक करें और शेर करना ना भूले थाके तबी को मिले हमारी दाल लिए और इसमें प्याज है यह तकरीवन चार पीस प्याज है नॉर्मल साइज के इसे मैं बार एक स्लाइस में कट कर लिया अब मैं इसे फ्राइब करूँगा तो चलिए इस अभी को इसके इंदर और और आट कर देए और इसे लाइक ब्राउन होने पर फ्राइब कर कि अब देख सकते हैं कि हमारा प्याज ब्राउन होता है बाही के मसाले के देख लेटे वह में और क्याच एगे तो आप देख सकते हैं कि हमारा प्याज ब्राउन हो चुका है अब हम इसे निगाल लेगे हैं एक प्लेट में इसको निकाले हैं चलिए आपके निकाल की लिखाता है तो आप देख सकते हैं कि मैंने सारे प्यास को प्राउन करके निगाल दिये अब इसके बार हमें सी यह सुछ घड़े गरे मसाले के यह दो जो टेश पत्ते हैं वह हम अ हमेआ sahड में डालेब और यह हयं गांगें गली है यह प्लिक हड़ा अलाग और यहां टीतनाप साजीड़ा लिए और यह 2 तुखड़े जावित्री के लिए एंहां चेक पहा हैं, यह जटे हैं 4-5 डुक्रे बलने दालचीनी लिया और यह 8-10 लॉंग और यह पांच हरी ऐलाची और यह फ्रेश मैं लशन अधरकि द्रेशरी लाती है। यह एक इंच को टुकड़ा दिया है लसन अद्रक और यह एक साबूत ले रिया पूरा लसन इन्हें मैंने चीर लिया और इसे में पीस लूँगे और यह मैंने हाफ नेमो का जूस ले लिया लेमन जूस और यह आप देखे चिकन यह मैंने चिकन तकरीबन एक किलो है एक किलो और यह एक किलो चाहे तो चीकन जादा भी कर सकते हैं तो मैं बराबर रख़ रखनी नहीं चरिए अब बताती हूं लेती हूं बताती हूं क्या करना चाहिए पहले तो यह व्यद्ट हमारा गर्म है उसी कें अंदर हम यह मसाले एक करते हैं यह जीर डालेगे और यह साज्य जावीत्री डाल देंगे और दाल चिनी टुकड़े थोड़े से बचा लेंगे बाकिश सब इसके अड़ कर देगा तो आप देख सकते मैंने इसमें घरे गड़ा मसाले एड़ कर दिया और चूला मैंने अब आफी रखाया अब मैं इसके अड़ करूंगा यह चिकल सारे इसके आध्यार बात्न नाइगक अधे देए सबस्क्राइब कर दिया तो मैंने चिकल आउच के यह मेंने दो मिडियूम साइस के अली पोला के लाज गर्बारे चुक्त कर दिया वोली मैं हुग इसके द्राज कर दिनके अर यह निंबौ को यो Ambassadorom परन ह्यूस। तो यह आप दो सकते हैं यह मैंने दखी लिया पचास किराम इस पोड़ी सिंदर मैट कर देखे लिया अगर आपका हरी मिर्ष बहुत ज्यादा तीखा तो अब कम डालें अब मैं इसके लिए हमारा पुदीन पत्ता और यह हरा धनिया पत्ता अब इसके लिए हम डालेंगे मसाले मसाला में दन्या पॉड़र वन चलमस एक चलमस हली पॉड़र हाफ टीज कुल नमक आप अपने टेस्ट के अपरिंग डालें लाल मेश पॉड़र एक चलमस काली मस्पॉड़र एक समश जीरा पॉड़र एक समश गरम मसाला पॉड़र एक समश अब इन सब को करेंगे अच्छा से मिक्स पिर मैं आप से मिलती है तो आप देख सकते हैं इसको मैंने अच्छा से मिक्स कर लिया अब मैंने चुला ओन किया है और उसके बाद मैं से ठकतर पकने दूँगी अच्छी तरीके से मारा चिकन गली जाए और पानली खुष्ट हो जाए तब तक हमें से पका लिए तरी यह तुनाप से मैं मिलती है यह सारे इसके लिए अब गली जाए जाए तो आप अब समसार कर देगें ता कि जो हमारा प्यास वगएर और जो भी मसाला ऐ तमाटर वह अच्छी तरीके से गल जाए तो चलिए इसे हम लो फ्लिम पे रखते हैं पकने लेते हैं चले इसे बीच विच में चलाना भी है हमें यह लेखें इस स्टेश पर आता है यह हमारा मिल्क यह मैंने हाफ क्लास लिया वह आप इसके अंद्र एक्ट कर दिया दोस्तों दूर डालने से बहुत बढ़िया जब जब तक हमारा कुरम ठ्यार होढ़ा हम हम चावल बॉल कर लेते हैं एपने पानी के ताथ खड़े दरे मसाले में बच one principles करेंगे कि हमारा चावल चिपके नहीं और इसके अंदर है सारा नमक यानि कि पानी हमारा ज्यादा है तो पानी कि इंसाब से हम नमक इसके अंदर आट करेंगे चावल कि नहीं दिए मैंने एक चब मा टाल दीं टो आफ वि दो ये तीन आप शक्ते टाल से मैंने आपको पानी है परफेक्ट नियुक्त है अब हम इसे ढख कर दो बॉल आने देंगे उसके बाद इसके इसे ने चावल एक करेंगे इसे बॉल आने का अबएक करते है तो आप देख सकते हैं ये चावल मैंने एक घंटा पहले दिया अब इसे पानी से निकाल लिया अब ये देखे चावल का पानी किक्टी चित्रीकी से पोयल हो चुका अब इस वंडर शुक्त है अब आपको खोने दूंगी एक टी परसें एक आप से बिलते हैं तो आप देख सकते हैं कि हमारा जो चिकन है बहुत ही अची तरीके से बुन चुका और खुश्बू तो बहुत ही जबरतास्त आ रही है और ये इसका ओएल भी बहुत अची तरीक से छोड़ चुका है ता अब हम इससे स्टेच पर आकर गैस को कर देंगे आप अपना चावल देख लेंगे अब देख सकते मैंने बड़े पती ले लिया उसमें इन थोड़ा से चावल डाल दिया और एक लेड़ में चिकन कर डाल दूए इस तरीके से में एक लेड़ चिकन कर डाल दूए अब इसके बब फिर से मैं चाबल लगा दूगूँ अब ऑर चिकन को लेड लगा लेगे अपल्य के लिल current ओर लेगे आप मार्सल में गूच़ मैं अब अब एक यह शी करें एक लिम्बोर हो अबी निः दन्या पत्ते उनिःग आप, और से कृद्या में आप रह अं अब इसके हम एक एस्टरी के से लेल लगा लें है और ये बारिक दनी ने पत्ता और ये पुरीना और ये प्याज और इसके पर हम डालेंगे जर्बे करां जिसे हमने पानी में घोल लिया और ये केवरा वाटर है अब इसके पर हम फिर से थोड़ा सा डालेंगे चावल स्थ्जिकन भी ढड़ा ने कोसे ने के पर खुदिए रहाता बारी ने तो यह देख सकते हैं मैंने इसको पर सारे चिकन एड़ कर दिया और इसके उपर मैं डाल जोंगी यह सारे तर्माटर स्लाइस मेरे मैंने कट किया है इसके उपर मिठी तर्म रर्य जोंगी है निया है और यह द्यासिव को प्री अग्टार आरे लिना नियान पिता तर्म आथ नियान पिता कि रहें आवले देखार रिया जोने अग्ययर जावान निया मैंने के जोड़ को जोड़ा है आपके पीजाए से पाक्राइब एक और आपकाद अच्छे इसे पढ़ा देंगे अमशेख अच्छे के मसाले इसके पड़ा देंगे इसे पहले मैं इसमा एक करूंगी ये जर्दे का रंग जर्दे का रंग डाल दिया अब मैं इसके अंदे के और वाटर डालें कि मैंने येलो कलर का जर्दा रंग डाला है अब मैं इसके रेड कलर के थोड़ा सा पॉड़र चुड़त रूने कि इसके कलर बहुत ही बढ़िया है कि प्री आयने का कलर अधिक सकते हैं कि पॉड़र ही मैं डाल रही है या शोरी और अधिक क्षा हमाद नाम है अधिक साथे टाल रहता न के पद़्ूटे जूब दुचे के पाट रहता हम आपिंदो फ्राइद आखा Красण अच्छी तरीके से ढख कर 10-15 मिनुट के लिए दम पे डाल दिया तो आप देख सकते हैं मैंने आटा लगा के इसको अच्छी तरीके से सील करके 20 मिनुट तक मैंने दम पे डाल दिया अब इसे खूलने का तरीका यह है अईस और इस तरीके से और खूड़च ले और इस तरीके से आप खोल के देख रहे है अब रिए यह सारे आटे को निकाल ले ाब बडिया इसको खुश्पू आ रहा है कि तो यह आप देख सकते हैं कि हमारा ब्रियानी इतना बढ़िया बना है यह देखें इसका एक एक दाना बिलकुल खिला खिला बना है अब मेरे स्टाइल में बनाएं मेरे तरीखे से बनाएं और खाएं और बताएं इतना मज़ेदार और टेस्टिक भियानी आपने कभी नहीं खाया होगा चलिए समय दिस आउट करती है तो यह देखिए हमारा चिकन भियानी बनके बिलकुल रेडी है हुआ हुआ